नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे Types of impeller के बारे में। इम्पेलर कितने प्रकार के होते हैं और किस लिक्विड के लिए कौन सी टाइप के इम्पेलर का यूज किया जाता है और हाई फ्लो रेट के लिए कौन से इम्पेलर बेस्ट होते हैं। और अगर हम इम्पेलर के ओडी पे कट लगवाते हैं यानी इम्पेलर ओडी ट्रिम करवाते हैं तो पंप के फ्लो रेट पे क्या इंपैक्ट पड़ता है। तो वीडियो का टॉपिक अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। दो सौ लाइक का टारगेट है इस वीडियो का। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों इंडस्ट्री में सेंट्रीफ्यूगल पंप में मोस्टली तीन टाइप के इम्पेलर का यूज किया जाता है। सबसे पहले है open type impeller. Open type impeller की जो बनावट होती है यानी जो डिजाइन होता है, इसमें हब के साथ वेन्स डायरेक्ट अटैच होती हैं और वेन्स की सपोर्ट के लिए कोई वॉल यानी वेन्स के पीछे कोई बैक प्लेट नहीं लगी होती। इसी कारण से ये इंपेलर दूसरी टाइप के इंपेलर से ज्यादा वीक होते हैं। ओपन टाइप इंपेलर का यूज स्मॉल पंप में किया जाता है और दोस्तों इसका यूज सस्पेंडेड सॉलिड लिक्विड के लिए किया जाता है। इनके जो इंपेलर होते हैं उनका डायमीटर भी स्मॉल होता है और इन इंपेलर की दोस्तों एडवांटेज ये है कि इनमें चोकिंग के चांसेस नहीं होते। दूसरी टाइप है दोस्तों semi closed impeller. Semi closed impeller भी आपको इंडस्ट्री में स्मॉल और मीडियम साइज के पंप में देखने को मिल जाएंगे। ओपन टाइप इंपेलर के कंपेयर में सेमी क्लोज्ड इंपेलर आपको इंडस्ट्री में पंप में ज्यादा देखने को मिलेंगे। इनका जो डिजाइन होता है इंपेलर का, इसमें वेन्स हब पे डायरेक्ट कनेक्ट होती हैं और वेन्स के पीछे बैक साइड पे एक प्लेट लगी होती है जिसे हम इंपेलर की बैक वॉल भी कहते हैं और ये प्लेट इंपेलर को स्ट्रेंथ देने का काम करती है और इन इंपेलर का यूज भी सॉलिड लिक्विड मिक्सचर के लिए किया जाता है। तीसरी टाइप है दोस्तों close type impeller. Close type impeller का जो डिजाइन होता है, इस इंपेलर की वेन्स के फ्रंट और बैक साइड दोनों तरफ वॉल लगी होती है और ये वॉल इंपेलर को स्ट्रेंथ देती है। इसी कारण से ये इंपेलर दूसरे टाइप के इंपेलर से ज्यादा सॉलिड रहते हैं। इंपेलर के बैक साइड सेंटर में हब लगी होती है जो शाफ्ट पे फिक्स की जाती है और फ्रंट साइड पे इंपेलर की आई होती है जहां से लिक्विड इंपेलर में एंटर होता है और वेन्स के द्वारा उसको आगे पंप किया जाता है। Close type impeller solid liquid में अच्छा परफॉर्म नहीं करते, इनमें चोकिंग की प्रॉब्लम आती रहती है। इनका यूज किया जाता है क्लियर लिक्विड के लिए और ज्यादातर इंडस्ट्री में जितने भी बड़े पंप्स होते हैं वहां पे क्लोज टाइप इंपेलर का यूज किया जाता है, जैसे कि cooling tower pump, process water pump. और ये जो इंपेलर होते हैं ये हाई फ्लो रेट के लिए यूज किए जाते हैं। और दोस्तों अभी हम बात करते हैं इंपेलर के ओडी को ट्रिम करने की।
दोस्तों, कभी भी कंपनी से बात किए हुए इंपेलर के ओडी को ट्रिम नहीं करवाना चाहिए, क्योंकि इसका डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ता है पंप की एफिशिएंसी पे। इंपेलर के ओडी को ट्रिम करवाने से पहले अगर हम पंप के मैन्युफैक्चरर से बात करते हैं तो वो हमको उस इंपेलर का वो ओडी सजेस्ट करता है जिस ओडी पे वो सबसे ज़्यादा बेस्ट परफॉर्म करेगा, यानी उस ओडी पे वो इंपेलर यानी वो पंप अपनी बेस्ट एफिशिएंसी देगा। हमको अपने आइडिया से उस इंपेलर के ओडी को ट्रिम नहीं करवाना चाहिए, क्योंकि इसका डायरेक्ट इंपैक्ट पड़ता है पंप के फ्लो रेट पे। तो दोस्तों, मैं तो आपको यही सजेस्ट करूंगा कि अगर किसी कारण से भी आपको अपने पंप के इंपेलर के ओडी को ट्रिम करवाने का सोच रहे हैं तो एक बार पंप के मैन्युफैक्चरर से जरूर बात करें और पंप का जो परफॉर्मेंस कर्व होता है वो उससे जरूर मंगवाएं और उसके अकॉर्डिंग ही अपना अगला स्टेप लें। तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। तो वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगी है तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching.